समानता क्यों आवश्यक है? इसके तहत नौवां बिंदु है, इसलिए आवश्यक क्योंकि वह प्रजातंत्र का आधार है। प्रजातंत्र तभी संभव है अपने सही रूप में किसी देश को प्रजातांत्रिक देश तभी कहा जा सकता है सच्चे मायने में यदि वहाँ समानता हो। आर्थिक समानता, राजनैतिक समानता, नागरिक समानता, सामाजिक समानता आदि, धार्मिक समानता, इन समानताओं को लेकर जो समाज चल रहा है, जो शासन चल रहा है, इन समानताओं की भावनाओं के मद्देनज़र जहाँ पर कानून व्यवस्था है, संविधान है, वहाँ पे प्रजातंत्र की जड़ें मजबूत हैं। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि प्रजातंत्र का मूल आधार है समानता के अभाव में सच्चे प्रजातंत्र का अस्तित्व कतई नहीं हो सकता। ऐसा जो प्रजातंत्र है वो मात्र दिखावा है, प्रपंच है, सच्चाई उसमें नहीं रहती। और एक व्यक्ति, उदाहरण के लिए हम दें कि यदि हम प्रजातंत्र की बात करें, सच्चे प्रजातंत्र की, कैसा होगा यदि भारत में, जो एक प्रजातांत्रिक देश है, लोकतांत्रिक देश है, भारत में यदि उच्च वर्ग के लोगों को, चाहे ऊंची जाति के लोगों को, हर व्यक्ति को एक से ज़्यादा वोट देने का अधिकार दिया जाए, धनी वर्ग को एक से ज़्यादा वोट देने का अधिकार दिया जाए, महिलाओं को, निम्न वर्ग के लोगों को, अनुसूचित अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, इनको हम one vote one person, one person one vote दें और बाकी को वन पर्सन टू वोट या वन पर्सन थ्री वोट करें। क्या यह न्यायोचित है, तर्कसंगत है? ऐसा क्या उनमें है कि उनको ज़्यादा वोट देने का अधिकार है? ज़्यादा वोट देने का अधिकार केवल इसलिए क्योंकि उनके पास धन है? गलत, यह प्रजातंत्र नहीं है। तो इसलिए प्रजातंत्र में जो समानता की भावना है वो बड़ी कूट कूट कर भरी हुई। सभी लोग प्रजातंत्र में समान हैं और इसीलिए एक वोट, एक मत, एक व्यक्ति, या एक व्यक्ति एक मत, ये प्रजातंत्र की नींव है। और भारत में प्रारंभ से ही, जैसा मैंने पूर्व में बताया, प्रारंभ से ही 18 वर्ष के ऊपर के सभी वर्गों को, सभी लोगों को समान राजनीतिक अधिकार हैं। समान राजनीतिक अधिकार, चाहे वो भिखारी हो, चाहे वह किसी बहुत बड़े एम्पायर का, बहुत बड़े आर्थिक साम्राज्य का मुखिया हो।
रतन टाटा इतने प्रसिद्ध जो बिजनेसमैन है, इतने प्रसिद्ध जिनका भारत में बहुत बड़ा प्रभाव है आर्थिक क्षेत्र में, उनको भी सांसद चुनने के लिए एक वोट मिलता है। और जब पंक्ति में खड़े होते हैं मतदान पेटी में के पहले, मतदान पेटी के सामने, तो भिखारी भी खड़ा होगा उनके साथ और दोनों को समान, कोई किसी बात वंचित नहीं किया जा सकता उस भिखारी को ये कहते हुए कि रतन टाटा जैसे अरबपति के साथ तुम नहीं खड़े हो सकते। यही समानता है, यही प्रजातंत्र की नींव है, यही प्रजातंत्र का आधार है। इसलिए समानता मजबूत प्रजातंत्र के लिए बहुत आवश्यक है। अगला बिंदु वह है राष्ट्रीय एकता के लिए। दसवां बिंदु, माफ करेंगे, दसवां बिंदु राष्ट्रीय एकता के लिए अत्यावश्यक है। पूर्व में मैंने बताया कि चूंकि भारत 700-800 वर्षों के काल में बहुत असमानताएं थीं और इन असमानताओं के कारण, चाहे वो जातिगत असमानता हो चाहे लिंगगत असमानता हो, मूल रूप से जातिगत थी, इन्हीं असमानताओं का फायदा लेते हुए विदेशी हमले हुए और हम गुलाम रहे, हम टूटे हुए रहे, हम एकजुट नहीं हुए, हम में एकता कभी नहीं रही। कभी नीचे के वर्गों ने धोखा दिया, कभी उच्च वर्ग के लोगों ने धोखा दिया। यदि अंग्रेजों के समय की बात करें तो जमींदार वर्ग लोगों ने अंग्रेजों का पक्ष लिया, जो धनाढ्य वर्ग के थे। जमींदारों ने अंग्रेजों का पक्ष लिया, अंग्रेजों के शासन की नींव मजबूत करने में योगदान दिया जमींदारों ने, जबकि वो धनाढ्य थे, धनी वर्ग के थे। कारण जो भी रहे वो उस पर हम दूसरे अध्याय में चर्चा करेंगे। पर कहने का तात्पर्य यह है कि एकता के लिए अत्यावश्यक है समानता की भावना होना। देश एकजुट रहे, एक यूनिटी इज स्ट्रेंथ, एकता में ही ताकत है। तो इसलिए राष्ट्रीय एकता के लिए, राष्ट्रीय भावनाओं को पनपने के लिए बहुत ज़रूरी है। सेना में किसी तरह का भेद नहीं है। इन्फेंट्री, फौज में इन्फेंट्री क्या है? इन्फेंट्री मतलब पैदल सेना। पैदल सेना वो सेना होती है जिसे शत्रु के सामने लड़ाई लड़ने के लिए सबसे आगे रहना पड़ता है। उसमें सभी वर्ग के लोग, सभी धर्म के लोग रहते हैं। उसमें इन्फेंट्री के जवान, उसमें महिलाएं भी हैं, लड़कियां भी हैं, जिन्होंने सेना के में नौकरी के अवसर को भुनाया है और नौकरी अपनी क्षमता के बल पर अर्जित की है।
तो ये समानता की भावना है। तो सेना में भी हम देखते हैं कि सभी धर्म के लोग हैं, इन्फेंट्री में हैं और भारत के कई राष्ट्रपति मुस्लिम रहे, कई महिलाएँ प्रधान महिलाएँ प्रधानमंत्री बनी, श्रीमती इंदिरा गांधी। यूएनओ में भारत की जो प्रेसिडेंट थी विजयलक्ष्मी पंडित महिला थी। कई राज्यों के मुख्यमंत्री पिछड़े वर्ग से हुए, महिलाएँ हुई, आदि आदि। अब ये एक हमारे यहाँ भारत में निश्चित रूप से कहना होगा कि समय काफ़ी बदला है और समानता लाने के सरकार के सार्थक प्रयासों के कारण एकता की भावना बढ़ी है, राष्ट्रीयता की भावना बढ़ी है, देश मजबूत हुआ है, शक्तिशाली हुआ है। तो राष्ट्रीय एकता के लिए भी समानता की भावना अत्यधिक आवश्यक है। ग्यारहवां बिंदु, विश्व बंधुत्व के लिए आवश्यक। विश्व बंधुत्व, वसुधैव कुटुंबकम, ये भारत के भारत की संस्कृति का मूल मंत्र है। वसुधैव कुटुंबकम, पूरी दुनिया एक कुटुंब है। ये जो भावना तभी पनपेगी जब हम सबको समान दृष्टि से देखें, चाहे वो काले रंग के हों, चाहे गोरे हों, चाहे वे अमीर देश के हों, चाहे गरीब देश के हों, चाहे वो छोटे राष्ट्र के हों या बड़े राष्ट्र के हों, चाहे वे आर्थिक रूप से संपन्न हों या विपन्न हों, सबको समान दृष्टि से देखने की भावना को यदि हमें बढ़ाना है, जो विश्व शांति के लिए बहुत ज़रूरी है, विश्व के सुख के लिए बहुत ज़रूरी है, तो आवश्यक है कि हम समानता की भावना को बढ़ाएँ। तो विश्व बंधुत्व की भावना को बढ़ाने के लिए भी ये आवश्यक है। अंतर्राष्ट्रीय एकता में मजबूती मिलती है और परस्पर निर्भरता बढ़ती है, एक दूसरे पे निर्भरता बढ़ती है, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व को बढ़ावा मिलता है और साथ ही एक दूसरे के मदद के लिए सहयोग की भावना को बल मिलता है। शांतिपूर्ण सह अस्तित्व, आप भी रहें, हम भी रहें, पड़ोसी देश भी रहे, हम भी रहें, लेकिन शांतिपूर्ण तरीके से रहें। ये हमारी विदेश नीति का एक महत्वपूर्ण अंग है। वसुधैव कुटुंबकम हमारी विदेश नीति का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है, पॉलिसी है। यह नीति हमारी पॉलिसी, हमारी विदेश नीति का, आ, का एक बहुत महत्वपूर्ण अहम विचार है। तो हम कह सकते हैं कि समानता इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि वह विश्व बंधुत्व की भावना को बढ़ाने में सहयोग देता है। बारहवां और अंतिम बिंदु कि आखिर समानता की आवश्यकता क्यों है, समानता के विचार की अंतिम बिंदु, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण, शासन जो भी करता है, राज्य जो भी करता है, राज्य से अर्थ है स्टेट, सरकार, उसका लक्ष्य होता है समाज कल्याण, जन कल्याण। शासन जो भी कदम लेता है, शासन जो भी कानून बनाता है, उसके पीछे जन कल्याण की भावना निहित है, समाज कल्याण की भावना निहित है। तो तात्पर्य यह है कि समानता का मुख्य तथा मानव कल्याण और समाज कल्याण, ये समानता का मुख्य लक्ष्य है। समानता क्यों, उससे क्या पाएँगे? समानता की भावना को आगे बढ़ाने से क्या मिलेगा? मानव कल्याण, समाज कल्याण, विश्व बंधुत्व, आर्थिक विकास, देश की एकता आदि आदि। तो जो अंतिम बिंदु समाज कल्याण और मानव कल्याण की भावना का विकास होगा, इसमें वृद्धि तभी जब समानता हो। तो दूसरे शब्दों में समानता बहुत से कारणों से बहुत ज़रूरी है। ये आवश्यक है कि सरकार कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली समानता की भावना को विकसित करने में सतत रूप से प्रयास करते रहे। समानता को किस तरीके से हम कार्यान्वित कर सकते हैं, समानता को हम किस तरीके से लागू कर सकते हैं, उसे हम व्यवहार में ला सकते हैं। समानता समानता कहना बड़ा सरल है, पर उसे व्यवहार में लाना उतना ही कठिन है। लेकिन फिर भी जैसा कि पहले मैंने कहा कि समाजवाद में वो प्रयास होता है कि वर्गों के बीच का अंतर जो है वो न्यूनतम किया जाए, तो ऐसे क्या प्रयास किए जाएँ जिससे इन सब विषमताओं में, इन सब तरीके की असमानताओं में, असमानताओं को न्यूनतम किया जाए। पहला है कि हम विशेषाधिकारों को हटाएँ, विशेषाधिकारों को हटाएँ। विशेषाधिकार अर्थ विशेष अधिकार जो कुछ विशेष लोगों को दिए गए हों उनको हम हटा दें। एक बहुत छोटा सा उदाहरण देता हूं। विभिन्न कार्यक्रमों में किसी कारणों से कुछ विशिष्ट लोगों के लिए विशिष्ट गेट होता है, विशेष जगह होती है, बैठने की विशिष्ट व्यवस्था होती है। यह असमानता को जन्म देता है। तो इस प्रकार की विशिष्ट व्यवस्था का प्रावधान आदि होना गलत है। मैं पुनः ट्रैफिक सिग्नल का उदाहरण देता हूं। क्या विशिष्ट व्यक्तियों को सुरक्षा कारण को छोड़कर, क्या विशिष्ट व्यक्तियों को ट्रैफिक सिग्नल पर सिग्नल का ध्यान दिए बिना अपनी गाड़ी ले जाना, अलाउड है, कर देना चाहिए, क्योंकि वे विशिष्ट हैं। और यदि वहाँ उनको इस बात की सुविधा नहीं दी गई है तो विभिन्न कार्यक्रमों में विशिष्ट व्यक्तियों के लिए ऐसी विशिष्ट व्यवस्था क्यों? ये उस असमानता का परिचायक है जो समाज में असंतोष पैदा करती है, बढ़ाती है। और इसीलिए एक सबसे पहले तो एयरपोर्ट जाएँ आप तो वहाँ देखेंगे विशेष व्यक्तियों के लिए अलग से प्रावधान है। बहुत से कार्यक्रमों में आप देखेंगे कि विशिष्ट व्यक्ति वीआईपी जो लिखा रहता है, आखिर वो क्या है? उसके पीछे वही असमानता की भावना है। इस असमानता से पनपने वाले, पनपे हुए असंतोष को हटाने का प्रयास करना चाहिए और उसमें सबसे पहला विशेषाधिकारों का हमें उदय कर देना चाहिए, हमें उसे समाप्त कर देना चाहिए। दूसरा, समानता के द्वारा समाज में समरसता बना के कार्यान्वित यदि हमको करना है समानता, तो हमें एक तरीके से समरसता लानी पड़ेगी। ये भावना सब में लानी पड़ेगी कि सब लोग एक हैं, सबका खून एक है, सबका ईश्वर एक है, सबका धर्म एक है, आदि आदि। तीसरा तरीका है समानता लाने का या असमानताओं की विषमताओं को कम करने का, उन्नति और विकास के समान अवसर देना। सभी शिक्षण संस्थाओं, सभी कार्यालयों, सभी बिज़नेस में, व्यापार में उसके द्वार सबके लिए समानता से खुले हों। जात पात, धर्म, लिंग आदि का कोई स्थान नहीं होना। इस दिशा में सरकार ने गत 70-80 वर्षों में स्वतंत्रता के बाद बड़े प्रयास किए हैं, बहुत से कानून बनाए हैं जिसके तहत उन्नति और विकास के समान अवसर सभी को उपलब्ध कराने के लिए कानून बनाए गए हैं। दंडनीय अपराध बताकर, दंडनीय अपराध कहकर जो हैव्स लोग हैं, जिनके पास हैं ये चीजें, उनके द्वारा किसी तरह का दुरुपयोग ना हो, ये प्रयास किया गया है। और साथ ही जो लोग अभी तक वंचित थे, ऐतिहासिक काल से जो लोग वंचित थे विभिन्न कारणों से, उन्हें ऊपर उठाने के लिए भी कानूनी प्रावधान किए गए हैं। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि समानता को क्रियान्वित करने के लिए उन्नति और विकास के समान उपलब्ध, समान अवसर उपलब्ध कराने का और प्रयास हो, और मात्र कानूनी प्रयास नहीं, उसके साथ ही मानसिक सोच भी बदलने का प्रयास होना बहुत जरूरी है।
चौथा तरीका जिससे इस असमानता को हम कम कर सकते हैं वह है गरीबी और अमीरी के अंतर को कम करके। गरीब और अमीर के अंतर को कम करना कहना बड़ा सरल है, ये अंतर कैसे कम हो? पहले जैसे मैंने बताया, कर प्रावधान ऐसे कर दिए जाएँ कि अमीर को ज्यादा कर देना हो और गरीब को कम, न्यूनतम। तो ये टैक्स सिस्टम ऐसा करने से निश्चित रूप से विषमता कम होगी, आर्थिक विषमता कम होगी। इसके अलावा जैसे समाजवादी देशों में बड़ी व्यवस्था है कि एक सीमा के आगे कोई व्यक्ति इतनी संपत्ति नहीं रख सकता, एक सीमा के आगे कोई व्यक्ति इससे ज्यादा लाभ नहीं ले सकता। तो क्या भारत जैसे देशों में भी यह संभव है? क्या इसके लिए समाज तैयार है ऐसी सोच के लिए? क्या शासन ऐसे प्रावधान कर सकता है वर्तमान संविधान के परिप्रेक्ष्य में? और कर सकता है तो करना चाहिए, और नहीं कर सकता तो रास्ते निकालने चाहिए जिसके आधार पर गरीबी और अमीरी के बीच की जो खाई है उसे कम किया जा सके। गरीबों का पैसा गरीबों तक रहे और अमीरों का पैसा भी बढ़ चढ़ कर गरीबों तक आए, ये हमें सुनिश्चित करना है, ये इसका प्रावधान हमें बनाना है। कानून का समान संरक्षण उपलब्ध करा के ये सुनिश्चित किया जा सकता है कि समानता को बढ़ावा मिले। कानून का समान संरक्षण यानी कानून की मदद सभी को समान रूप से मिले। थाना, यदि थाने में जाएँ तो जाति, लिंग, धर्म से हटकर एक थानेदार आए हुए व्यक्ति की समस्या और उसका निराकरण समान रूप से करे तो निश्चित रूप से समानता की भावना और तथाकथित पिछड़े वर्ग, निम्न वर्ग में यह विश्वास जागेगा कि समाज में वे लोग उसी श्रेणी में हैं जिस श्रेणी में अन्य लोग। तो इसलिए कानून का संरक्षण और वह भी समान, यह अत्यावश्यक है। इसके साथ ही सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक समानता का आभास कराना।
आर्थिक समानता का आभास कैसे होता है? आभास कराने की बात है, उनको महसूस कराने की कि आप लोग हमारे समान हो इस स्तर में। आभास कराने का अर्थ है कि धर्म, जाति, लिंग आदि से हटकर समान कार्य के लिए उन्हें समान तनख्वाह मिले, समान अवसर मिले, तो इससे उनको आभास होगा कि आर्थिक रूप से वे लोग दूसरों से समान हैं। और उसके साथ ही राजनैतिक समानता, राजनीतिक समानता में आरक्षण जो दिया जा रहा है वह आरक्षण एक प्रयास है कि पिछड़े वर्ग के लोगों को, निम्न वर्ग के लोगों को, महिलाओं को सामने लाकर उनको समानता की भावना उनमें पनपाना, उनमें समानता की भावना को बढ़ावा देना, ये प्रयास ही इस बात के लिए किया जा रहा है कि उनको ये अनुभूति हो कि वे लोग आर्थिक मामलों में और उसके साथ ही राजनीतिक मामलों में भी समान हैं। एक व्यक्ति एक वोट, ये राजनीतिक समानता का उदाहरण है। लोकसभा, विधानसभा, राज्यसभा आदि में सीटों का आरक्षण, लोकसभा विधानसभा में सीटों का आरक्षण, अभी तो वर्तमान में महिलाओं के लिए 33% सीट के आरक्षण पर बहुत समय से प्रयास चल रहा है। आखिर ये क्या है? ये वही समानता, राजनीतिक समानता को बढ़ावा देने के प्रयास के तहत ये कदम उठाया जा रहा है। और आने वाले समय में उम्मीद है कि राजनीतिक समानता में हम महिलाओं को, पुरुषों को और अल्पसंख्यक लोगों को भी उतना ही विकसित पाएँगे जितना कि समाज का अन्य तबका। भारत का जो, भारत की जो सरकार है, सरकार ने ये जो सारे प्रयास जो बताए गए या बिंदु ऊपर जो मैंने बताए, ये बिंदु की मदद से उसने कोशिश की है कि समानता में विभिन्नता न्यूनतम की जा सके। लेकिन अभी भी हमें मीलों चलना है, काफी दूर जाना है, क्योंकि पुरुष स्त्री की विभिन्नता, उच्च वर्ग निम्न वर्ग की भावना, आर्थिक संपन्नता और विपन्नता, अमीरी गरीबी, ये आदि की भावना अभी भी भारत के बहुत से क्षेत्र में गहरी पैठ की हुई है। तो इसमें अभी और हमें काफी प्रयास करना है, सरकार को प्रयास करना है और शिक्षा के माध्यम से इस भावनाओं में पॉजिटिव बदलाहट लाना है। असमानता को दूर करने के आखिर उपाय क्या हैं? पहली बात, सामाजिक विषमता को दूर करो, आर्थिक विषमता दूर करो, कानूनों और नागरिक इनके बीच में जो असमानताएँ हैं उसको दूर करो और अंतिम शैक्षणिक समानता लाओ। यानी ये चार तरीकों से सामाजिक विषमता दूर करके पहला, सामाजिक विषमता का अर्थ क्या है? वही जाति, लिंग, धर्म आदि के आधार पर जो विभाजन है समाज का, उसे तोड़ा जाए। कैसे तोड़ा जाए? सरकार के प्रयासों के द्वारा और अपने स्वयमेव प्रयासों के द्वारा। समाज को यह महसूस करना है कि यह विभिन्नता जितना नुकसान उन लोगों का कर रही है, उतना ही नुकसान हमारा भी होता है, यदि समाज में विषमता हो तो। आर्थिक विषमता का ज़िक्र मैंने पूर्व में कर दिया है कि आर्थिक विषमता यानी निर्धनता, अमीरी, गरीबी आदि यदि सामने वाले गरीब हैं, यदि हमारे आसपास के समाज में गरीब लोग हैं तो अपराध बढ़ते हैं। उसके साथ ही अन्य तरीके की ऐसी गतिविधियाँ बढ़ती हैं जो हीन हैं। नशा, शराब, जुआ, हत्याएँ, ये सब बहुत से कारण धन की कमी है। और ये आपराधिक कार्य उन लोगों के द्वारा ज़्यादा जो गरीब श्रेणी के हैं। तो यदि हम उनको संपन्न कर दें या संपन्न न करके उनको आर्थिक रूप से उनको स्वतंत्र बना दें तो निश्चित रूप से ऐसे अपराधों की संख्या बहुत कम होगी। डेवलप्ड कंट्री विकसित देशों की ओर देखें, जहाँ पर अमीर और गरीब की खाई बहुत पाट दी गई है, वहाँ पर इस तरह के अपराध बहुत कम होते हैं। और इसका कारण केवल यही है कि आर्थिक विषमता को हटाने का प्रयास, सार्थक प्रयास वहाँ हुआ है। नागरिक और कानूनी असमानताओं को दूर करते हुए हम असमानता को दूर कर सकते हैं। कानूनी असमानताएँ, यानी ऐसे कानून बनाए जाएँ जो सबके लिए बराबर हों। स्वतंत्रता के पहले जो कानून हुआ करते थे, वे कानून निश्चित रूप से असमानता के पोषक थे। विशिष्ट वर्ग के लिए विशिष्ट कानून, एक खास तबके के लिए कानून अलग, यानी रूल ऑफ़ लॉ या सुप्रीमेसी ऑफ़ लॉ, कानून का शासन और कानून का सर्वोपरि होना, ये 1947 के पहले नहीं था। उसी अपराधों के लिए, एक ही अपराध के लिए अलग-अलग वर्ग, अलग-अलग तबके के लोगों को अलग-अलग कानूनी दंड दिया जाता था। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जब रूल ऑफ़ लॉ और सुप्रीमेसी ऑफ़ लॉ लागू किया गया हमारे संविधान के तहत, तो कानूनी असमानताओं को काफ़ी चोट पहुंचाई गई और परिणाम क्या हुआ है कि जो विषमता है कानूनी दृष्टि से वो कम हो गई। लेकिन जैसा मैंने कहा, इसमें भी हमें काफ़ी चलना। शैक्षणिक समानता की व्यवस्था के लिए बहुत भरसक प्रयास सरकार ने किया है। शैक्षणिक समानता के तहत बहुत रिजर्वेशंस, आरक्षण की का प्रावधान किया है। शैक्षणिक समानता के तहत निजी विद्यालयों में भी शिक्षा के अधिकार के तहत ऐसे बहुत सारे प्रावधान किए गए हैं जिसमें अभी तक वंचित रहे परिवार, अभी तक वंचित रहे लोग वापस इसमें जुड़े हुए हैं, शिक्षा से जुड़ गए हैं, शिक्षा की मुख्य धारा में आ गए हैं। तो हम कह सकते हैं कि शैक्षणिक समानता के अधिकार के तहत शिक्षा का अधिकार ने सरकार के प्रयासों के माध्यम से एक ऐसा रास्ता खोला है जिसमें इन बच्चों को समान अधिकार मिल रहा है। छत्तीसगढ़ सरकार ने अंग्रेजी माध्यम में भी बच्चों को पढ़ाई के समान अवसर मिले और उनकी आर्थिक स्थिति उस अवसरों का फायदा लेने में आड़े न आए, इसलिए छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा खोले गए जो अंग्रेजी माध्यम के स्कूल हैं, यह भी इसी दिशा में समानता को लाने की दिशा में एक बहुत बड़ा प्रयास है।